हरे चने की अनूथी कटिंग विधी, आपका राय क्या है? वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं. हेलो किसान भाईयों, आसा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे. आज हम बात करने वाले हैं हरे चने की फसल को केसे बेचा जाता है? मंडी भाव क्या होता है? इसका हावेस्टिंग कैसे होता है? क्या साफधानिया रखनी चाहिए? जैसे की हमने चने की फसल के बारे में पहले भी एक वीडियो अल्वेडी अपलोड करके रखा है. की चने की खेती कैसे की जाती है उस वीडियो का लिंग भी आपको डिस्क्राप्थन में मिल जाएगा उसमें हमने जो स्प्रे सेडूल अपनाया था उसकी वज़े से हमें अच्छी पैदावार देखने को मिला है अच्छी फुटान और धेर सारे कल्ले निकले है और साथ ही जो पौधे पे फल आया है वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आये है इससे हम भी बहुत ही ज़्यादा अचंभे थे आप वीडियो में देख सकते है कि केसा उपज हुआ है उसी के विशय में आगे बढ़ते हुए आज हम आपको हरे चने की हावेस्टिंग के बारे में थोड़ा सा जानकारी देना चाहते है अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस जरूर कर ले ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए इसके साथ ही वीडियो को लाइक और शेर भी जरूर करे ताकि सभी को इस वीडियो से कुछ फायदा मिल सके तो चलिए शुरू करते है हम बात कर रहे है हरे चने की हावेस्टिंग करके आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हो इसके लिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इसे बेचने के लिए आपके पास 30-40 किलोमेटर के एरिया में सबजी मंडी होना चाहिए ताकि इसका ट्रांस्पोर्टेशन आसानी से हो पाए और कम खर्चे में मंडी तक पहुँचाया जा सके साथ ही आपको इसे ले जाने के लिए उप्युक्त साधन भी होना आवश्यक होता है हम अपने यहाँ पे जोहरा चना हावेस्टिंग करते है वो मंडी में भेजने के एक दिन पहले ही खेतों से उखार लेते है फिर उसमें छोटे छोटे लच्छे बनाते है ताकि इनको मंडी में ले जाने में कोई समस्या नहीं आए फिर इनको खुले खेत में ही रात भर रख लिया जाता है दूसरे दिन सुबह जल्दी मंडी भिजवाना पड़ता है इसके लिए हमें सुबह जल्दी इसके बड़े बंडल बना के इनको ट्रक में या जो भी लोडिन का जरिया होता है उसमें लोडिन कर लेते है उसके बाद इनके उपर पानी गिराया जाता है ताकि इसे जो खारा-खारा लेप लगा हुआ होता है वो सब धूल जाए और चने बिल्कुल फ्रेश दिखे फिर मंडी में बेचने के लिए भेज लिया जाता है मंडी के अंदर हरे चने का जो भाव है वो लगबग 25-35 रुपे प्रती किलोग्राम का होता है जो चने हम भिजवाते है वो उसके पूरी डंठल के साथ में ही सेलिंग होता है और उसी का सेलिंग हम करते है इसकी वज़े से हमें इससे अच्छा मुनाफ़ा मिल सकता है और ये जो मंडी भाव है वो सभी जगह पर अलग-अलग हो सकता है हरा चना बेचने का समय बजार की मांग और पूर्वापूर्ती के आधार पर निर्भर करता है आपके लोकल बजार में चने की मांग, मौसम और उपज की स्थिती को ध्यान में रखते हुए बेच सकते हैं बजार की नजर में रहने के लिए स्थानिय बजार मूल्य दरे भी महत्वपूर्ण होती है और हम आपको ये भी बता देखी, हमारे यहां पे हम मौसम भी चना बोते है जो की साइज में बड़ा और अच्छी पैदावार देने वाला होता है इसको हम लगभग एक बीगा में 15-18 किलोग्राम बीच बोते है इसको अगर हम बिना सुखाए ही हरे चने बेच लेते है तो हमें अच्छा मुनाफ़ा भी मिल जाता है एक बीगा में हमें हरे चने का लगभग 40-50 हजार रुपे का उपज मिल सकता है और वही अगर हम इसे पूरा पका कर सूखने देते है और फिर फसल को निकलवाते है तो हमें इससे लगभग 300-350 किलोग्राम का उपज हो जाता है उसका भाव लगभग 60 रुपे का किलोग्राम देखने को मिलता है उससे भी हमें लगभग 20-21 और रुपे ही मिल पाता है लेकिन वही अगर हम हरे चने को बेचे तो हमें कम समय के साथ ही अच्छा मुनाफ़ा मिल सकता है इसलिए हमने ये बात आपके साथ में साजा करने का सोचा ताकि आपको भी कुछ अच्छा मुनाफ़ा मिल सके इसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना होता है जैसे कि किस मंडी में ये अच्छे से बिक रहा है मंडी के भाव क्या चल रहे है इसके बारे में और ज्यादा जानकारी के लिए या कोई भी सवाल हो तो आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट कर सकते है आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ अच्छी जानकारी मिली होगी मिलते हैं अगले वीडियो में जल्दी ही मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए दीजिए आपके अपने भाई भरत किसान को इजाजत जय जवान, जय किसान